असलाम अलेकूम कैसे हो आप सब वेलकम बैक टो मैं चैनल मेरा नाम जैनब है मैं आइज मेकप से रिलेटिड वीडियो बनाती रहती हूं आज की वीडियो मैं ये फाइफ मिनेट इजी स्पार्टली गोल्डन साई मेकप अचीव किया है जो के बहुत ही इजी है चलिए हम अपना वीडियो स्टाट कर लेते हैं सबसे पहले मैं अपनी आइलीड को प्राइम करूंगी कंसीलर अप्लाइ करूंगी मैं यहाँ पर मेबिलीन का एज रिवाइन कंसीलर यूज कर रही हूं मेरा शेड है लाइट पेल आज की वीडियो में मोस्त्री जो मैं अप्लाइ करनी हूं मैं यहां पर यूज करी हूं सिग्मा का इट्विटिफाइफ ब्रिसल्स बहुत ही सोफ्ट है थोड़ से फ्लाइट है और आगे से फलफी है जिसे ब्लेंडिंग बहुत ही अच्छी हो जाती है पहले स्टेप में मैं सेंपली आई शेडों को जो है अच्छा लग रहा है इसके बाद मैं जो लोवर लेश नाइट अपलाई कर रही हूं आज मैंने शेडों जो है तो डिफरेंट चूज किया मुझे लगा के मेरी आंखों पर इस अच्छा लग रहा था लेकिन वीडियो मुझे अच्छा लग रहा था था इसके लिए फॉयल आइशेडो है बीच कोस्माटिक्स के यह भी सेम पेलेट पर आपको मिल जाएंगे लिंक आपो नीचे डिस्क्रप्शन बोक्स में मिल जाएगा यह एकदम प्रेस्ट और फॉयल आइशेडो है जैसे मेटालिक शेडो होती है इनका फॉल ओड बहुत ही कम है और ब्रश के मदद से अपलाई किया है तो बताती चलों के मेटालिक शेडो ब्रश लगाने पे अच्छे पिगमेंट नहीं आती लेकिन यह फॉयल शेडो है तो इसको ब्रश के लगाने से भी इनकी पिगमेंटेशन सेम मुझे फिंगर जैसे ही लगी तो अगर आप अपने ब् इसको अपनी पूरी लिड पर रेंडम ली अप्लाई कर लीजिए और एक बहुती चोटे से साइस का ब्रश लीजिए मैं यहां पर बड़ा ब्रश इसलिए नहीं रही क्योंकि वो सारे चंकी पार्टिकल्स अपना मारा ग्लीटर जो है अपने ब्रश में ले जाएगा तो च नीचे डिस्क्रप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं मेबिलीन का यह लाइनर है अप्लाई करने के बाद एकदम जर्ट ब्लैक हो जाता है और मेरा बहुती फेवरेट मुझे यह अच्छा लगा इसके रिजर्ट भी बहुती अच्छा लगे एक तो एजी तो अप्लाई था बेंगनर्स के लिए बहुत ही असान रहता है और आज मैं बिल्कुल सिंपल लाइनर अप्लाई कर रही हूं लाइक अपनी लिड के कोर्नर तक कोई भी विंग शेप नहीं बना रही है वह टोटली ऑप्शनल है अगर आपको विंग जदा पसंद है तो आपी साइड मेकप के बहुत ही जबर्दस लगे है पिग्मेंटेशन भी बहुत अच्छी है लाइटनिंग पावर भी बहुत जद अच्छी है इसके बाद मैं सेग्मा का यह लाइनर यूज करूंगे अपने वाटर लाइन पे आपको इसा भी काजल पैंसल यूज कर सकते हैं यह बहुत ही थेक जड़ बलाइक है इसके बादे बिल्कुल छोटे से फ्लैट ब्रीलेंग बले कर में से और आपने अगये लाइच लाइन ना दिखे ब्लैक वली इसके बाद में मेबिलीन का यह संसेशनल मस्कारा यूज कर रही हूं इसका वांट हो बहुत ही कर्वी सा है और बहुत ही असानी से आपकी आइलेड्स पर आइलेश पर अपलाई हो जाता है बताती चलूंकि यह वाटर प्रूफ बिल्क बहुत ही बेस्ट रहता है यहां पर में इसका स्वेचिस भी आपके साथ शेयर करूंगी थोड़ा सा अपने नौस के सेंटर को हाइलाइट करके बहुत ही अच्छा देखता है यह जैसे कि आपको मेरी वीडियो में निजर आ रहा है इन प्रोडुक्स के लिए आप उनका प और यहां पर मेरा मेकप कंप्लीट हो गया आई होप कि आप लगो को अच्छा लगा हो यह लैशी मेरी फेवरेट तरीन है मैं इनका डिटेल में आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी आई होप कि आप लगोगी मेरा इजी पीजी सा लुक बहुत ही अच्छा